देखिए, जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक सात आठ लोग इसकी चपेट में आए थे, जिसमें एक की मौत हो गई है। लेकिन इस बीच सबसे ज़रूरी बात ये कि जब यह हादसा हुआ उस वक्त के चश्मदीद और घायल मेरे साथ मौजूद हैं। संतोष कुमार यादव हैं, बिहार के रहने वाले हैं और एम्स ट्रॉमा सेंटर में अपना इलाज करवा रहे हैं और अभी इन्हें छुट्टी मिली है अस्पताल से क्योंकि चोट ज़्यादा गंभीर नहीं है। ये चोट भी दिखा रहे हैं, देखिए ये सर का हिस्सा है। ये अपनी कैब के साथ सुबह वहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे जिनको इनको लेकर जाना था। ये देखिए टाँके लगे हुए हैं और अभी जस्ट हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर निकल रहे हैं। संतोष जी, पहले तो ये बताइए कि सुबह जब ये हादसा हुआ उस वक्त वहाँ पर क्या स्थिति थी, कौन-कौन लोग आपके साथ वहाँ पर खड़े थे, थोड़ा बताइएगा।
वहाँ पे सुबह सर बारिश ज़बरदस्त हो रही थी। बारिश हो रही थी, उसके बाद हम लोग सीएनसी सर के ड्यूटी में थे। वहाँ पे खड़े थे, इंतज़ार कर रहे थे। हमारे साथ फ्लैग अफसर गए थे, उनको छोड़े और सीएनसी साहब का इंतज़ार कर रहे थे। वो आएँगे तो मैं हम लोग फिर जाएँगे। जब तक सीएनसी साहब आए, उसके बाद वो एकाएक छत गिरने लगा। हम लोग भागे, भागते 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 मेरे मेरे सर पे वो गिरा ऊपर से शीशा और चोट लग गई।
भगदड़ मच गई थी।
हाँ वहाँ पे भगदड़ मच गई थी।
अच्छा।
चारों तरफ़ लोग भाग रहे थे इधर से उधर।
हम्म, हम्म। कितनी गाड़ियाँ उस वक्त खड़ी रही होंगी वहाँ पर, उस वहाँ पर, क्योंकि ज़्यादातर आप बता रहे कैब खड़ी थी वहाँ पर ज़्यादा।
जी सर, कैब तो बहुत काफ़ी बीस पच्चीस कैब थी, जिसमें तीन कैब मैंने देखा, वो उसके ऊपर वो पिलर गिर गया, बीच में गिर गया।
हाँ, बीच में गिर गया। हाँ,
वो मेरी भी गाड़ी थी उसमें, वो ख़त्म हो गई वहीं पे।
हाँ, पूरी गाड़ी खत्म।
जी सर।
और कितने लोग आसपास उस दौरान रहे होंगे जब आपने ये हादसा देखा?
सर, आदमी तो बहुत थे, पचास पचहत्तर के आसपास ऐसे थे वहाँ पे। हाँ
ठीक। और जब ये तमाम जो हादसा हुआ, बारिश की वजह से आपको लग रहा है कि ये बड़ा हादसा हुआ, जैसा बता रहे हैं कि बारिश का पानी भर गया था, पिलर कमजोर था, टूट गया, क्या वजह आपको लगता
जी सर, बारिश की वजह से ही हुआ था, क्योंकि छत के ऊपर से बारिश गिर रहा था तो लोग देख रहे थे वहीं, वो बारिश की वजह से ही ऐसा हुआ था।
है? हाँ। अच्छा, आपको लग रहा था कि कुछ यहाँ पर हादसा हो सकता है? क्योंकि आप तो रोजाना जाते हैं वहाँ पर, आपको लगता था कि यहाँ पर कुछ हो सकता है कभी?
नहीं सर, ऐसा तो नहीं लग रहा था मेरे को कि यहाँ पे कुछ होगा, लेकिन एकाएक हो गया तो।
हम्म, हम्म, हम्म। फिर आगे क्या हुआ, किस तरीके से फिर वहाँ पर बचाव के लोग आए?
सर वहाँ पे फिर हम भाग कर गए अंदर, तो वहाँ से एयरपोर्ट वाले लोग आए, वहाँ से फिर नीचे ले गए, मेदांता हॉस्पिटल है वहाँ पे नीचे, वहाँ पे गए। उसके बाद वहाँ पे ट्रीटमेंट हुआ हमारा, वहाँ से फिर मेरे को रेफ़र किया गया बसंत कुंज, वहाँ
हम्म,
Indian spinal injury centre में।
Indian spinal centre है, वहाँ से वो लोग पैसे मांगने लगे, बोले कि दो हज़ार रुपया जमा करो।
Indian spinal injury centre में।
आपसे पैसे मांगने लगे?
हाँ, पैसे मांगने लगे, उसके लिए फिर हमारे ये दोस्त आए, फिर लेकर मेरे को ट्रामा सेंटर में आए।
हम्म, हम्म। तो अभी डॉक्टर ने क्या बोला है आपको, कितनी गंभीर चोट है?
डॉक्टर ने बोला ठीक है, अभी कोई नॉर्मल नॉर्मल ही चोट है इस पर।
दवाई लिखा हुआ है। अभी आगे बुलाए।
हाँ, फिर आगे तीन तारीख को आना है मेरे को।
जैसे कि आप बता रहे थे कि आप खुद कैब ड्राइवर हैं, बहुत सारी कैब खड़ी थी, तो उस दौरान कोई और दोस्त यार भी आपका था वहाँ पर जो चोट, जो जिसको चोट आई है, या जिस एक आदमी की तो मौत भी हो गई है, उसको आप जानते थे क्या?
नहीं सर, उनको तो नहीं जानता था। मेरे साथ एक नेवी का साहब था, वो मेरे साथ भागा, उसको चोट लग गई, तो वो तो फिर अपना वहाँ से बेस हॉस्पिटल में चले गए नेवी वाले। फिर मैं वहाँ से इधर आ गया सर।
सरकार ने मुआवजे की कई बात कही है, क्या कहेंगे आप?
सर, सरकार मुआवजा की बात की है तो अब सरकार देगी तब तो इस पे हम क्या कह सकते हैं।
लेकिन हादसे को लेकर क्या कहना है, इस तरीके का हादसा हो जाता है वो भी एयरपोर्ट वाली जगह पर, जहां पर जब जब इतना सुरक्षा के तैयारी की जाती है, तो उसको लेकर आपको क्या कहना है?
सर, ये तो गलत बात है, जिसको टेंडर वहाँ पे मिल रहा है ये तो उन लोगों को देख कर देना चाहिए कि नहीं कौन सी कंपनी बढ़िया है। एक कंपनी का दोष है और सरकार का भी इसमें दोष है।
तो आपके साथ अभी अस्पताल में यहाँ पर कितने लोग भर्ती थे या कितने लोगों को छुट्टी दे दी गई?
सर, यहाँ पे तो मैं ही अकेला आया था और सारे लोग अलग अलग हॉस्पिटल में चले गए।
अच्छा, तो जो मृतक है उनसे आपकी कोई बातचीत है, जान पहचान?
जी सर। नहीं सर, नहीं सर, उनसे कोई।
ठीक है, तो आप इनके दोस्त हैं, तो आपको कैसे पता चला?
दोस्त हैं जी। सर मैंने सुबह सुबह रोटी बना रहे थे, फिर इन्होंने फ़ोन किया, ये बोले कि मैं तो आज मरते मरते बचा हूँ। मैं बोला क्या हुआ भाई? ये बोले कि एयरपोर्ट पे जब पूरा छाजा हुआ गिर गया है, गाड़ी मेरी पूरी डैमेज हो गई है, मैं तो बच गया हूँ, मेरे सर फटे हुए हैं, आप आ जाइए हॉस्पिटल। हम बोले कि ठीक है, हम एयरपोर्ट के लिए रास्ते में जा रहे थे, फिर फ़ोन किए कि मेरे को रेफ़र कर रहे हैं, रेफ़र के इंडियन स्पाइनल इंजरी सेंटर में। हम वहाँ गए, तब तक ये एम्बुलेंस से आए हुए थे। हम बोले कि ये सर ये प्रोसेस है जो ये फ्री कॉस्ट है या पैसे पेमेंट करने पड़े, वो तो बड़ी हॉस्पिटल है, हम तो टैक्सी वाले हैं, हम तो इतने प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो बोले कि फिर बोले कि दो हज़ार रुपये अकाउंट पर पेमेंट करिए। मैं बोला कि ठीक है, मेरे बस की बात नहीं है, आप तो बड़े हॉस्पिटल हैं, इसमें ज़्यादा लग जाएंगे, आप हमें छुट्टी कर दीजिए, हम लेके जा रहे हैं ट्रामा सेंटर में। हम एम्स के ट्रामा सेंटर पे आए, जैसे आए तो पहले तो बोले कि पानी भरा है, नहीं ले रहे थे। मैंने फिर किसी बंदे को फ़ोन किया, फिर तब तक भर्ती ले लिए, फिर कुछ नेता आए, तब जाके कुछ काम मेरा प्रोसेस तेज़ी में हुआ। और उसके बाद अब सब जांच हुआ है, सीटी स्कैन हुआ है, एक्सरे हुए हैं, एमआरआई हुए हैं, उसमें कुछ मेडिसिन लिखा हुआ है और मेडिसिन लेकर फिर बुलाया गया है हमको यहाँ पे। फिर ये तीन सात को बुलाया गया है नौ बजे यहाँ ओपीडी में मुझे दिखाने।
तो घबराने वाली बात नहीं है इनको लेकर अभी।
नहीं, घबराने वाली बात नहीं है, भगवान का शुक्र है, कुछ अच्छे इनके माँ बाप ने कर्म किए होंगे जो ये बच गए, अपने माँ बाप के ये इकलौते बच्चे हैं।
तो क्या आ, जैसे ये आपके दोस्त थे, तो आपके और भी दोस्त थे क्या उस वक्त वहाँ पर जब?
जी हमारे दोस्त हैं, हमारे रूम पार्टनर हैं, हम एक साथ ही रहते हैं। जी।
और भी लोग थे उस दौरान जब ये हादसा हुआ आपकी जान पहचान?
एयरपोर्ट वाले तुम्हारे चार गाड़ियाँ थी, लेकिन वो उनको प्रॉपर मैं नहीं जानता था। एक गुप्ता करके हैं, उनकी गाड़ियाँ आगे थी, एक ड्यूटी में चार गाड़ियाँ गई होंगी इसमें सर। ठीक।
तो संतोष यादव बिहार के रहने वाले हैं, तैमूर डिस्ट्रिक्ट बिहार में, और कैब ड्राइवर का काम करते हैं और इनको भी उस वक्त चोट आई है। देखिए जब एयरपोर्ट की जो छत गिरी है टर्मिनल वन पर, तो उस दौरान जब वो ऊपर छज्जा गिरा तो उसकी चपेट में ये भी आए। गनीमत ये रही कि साइड से गिरा, उस वक्त अगर बीचों बीच में अगर इनके ऊपर छज्जा गिरता तो इनके लिए भी मुश्किल हो जाता। लेकिन आप देखिए कि दो से तीन टाँके इनको अभी भी आए हुए हैं, अभी उपचार के बाद घर लौट रहे हैं, डॉक्टर ने दोबारा बुलाया है और ऐसे ही कई लोग घायल हुए हैं जिसमें से एक की जान तक चली गई। लेकिन सवाल ये पूछा जा रहा है कि आखिर किसकी लापरवाही थी और जिसकी भी लापरवाही होगी उसको लेकर सरकार ने कड़ी कार्रवाई करने की बात भी कही है और घायलों को मुआवजा देने की बात भी कही गई है। कैमरामैन धर्मेंद्र के साथ दीपक सिंह रावत, ABP NEWS, दिल्ली।